नमस्कार साथियों, मैं महेंद्र सोनी स्वागत करता हूं आपका इस सेशन में। आज के इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले चलते हैं मोटिवेशनल कोर्स की ओर। साल बदलने से जिंदगी नहीं बदलती है, जिंदगी बदलने के लिए मेहनत करनी पड़ती है दोस्त। तो दोस्तों, आप लगातार अपनी मेहनत को इसी प्रकार से करते रहिए, आपको सफलता जरूर मिलेगी। आइए आज के daily current affairs 2023 के सेशन को स्टार्ट करते हैं और आज हम पढ़ने वाले हैं 4 फरवरी 2023 का करंट अफेयर। तो आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मिलिट्री लिटरेचर फेस्टिवल जो है इसका आयोजन किस शहर में किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है जयपुर, इंदौर, भोपाल और पटियाला। तो दोस्तों किस शहर के अंदर किया गया? यहाँ राइट आंसर हो जाएगा कि पटियाला जो शहर है, इस पटियाला शहर, शहर के अंदर मिलिट्री लिटरेचर जो फेस्टिवल है इसका आयोजन किया गया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। क्वेश्चन नंबर टू आपके सामने है, के बी तिरुमलेश का निधन हुआ है, इनका संबंध किस क्षेत्र से है? हाल ही में के बी तिरुमलेश जो है इनका निधन हुआ है, तो इनका संबंध किस क्षेत्र से है? क्या एक शिक्षक है, खिलाड़ी हैं, लेखक हैं या गायक हैं? तो दोस्तों ये एक क्या है, एक लेखक हैं और इनका हाल ही में क्या हुआ है, निधन हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट। अब क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने है, क्या कि के विश्वनाथ जिनका हाल ही में क्या हुआ है, निधन हुआ है, इनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो क्या ये अभिनेता है, फिल्म निर्माता है, लेखक हैं या कोई नहीं? तो दोस्तों जो के विश्वनाथ ये एक फेमस क्या है, फिल्म निर्माता है जिनका हाल ही में क्या हुआ है, निधन हुआ है। अब इनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देखो, ये क्या है, जो ये के जो विश्वनाथ हैं इनको एक नाम है जिनका नाम इनको काल तपस्वी के नाम से भी जाना जाता है, तो ध्यान रखना इनको काल तपस्वी के नाम से भी जाना जाता है। और दूसरी बात, इनको दादा साहेब फाल्के जो पुरस्कार है ये भी मिल चुका है, ये भी बात आपको ध्यान रखनी है। दादा साहब फाल्के पुरस्कार से भी इनको सम्मानित किया जा चुका है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने है, the vision for all school eye health कार्यक्रम किस राज्य सरकार के द्वारा स्टार्ट किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है पंजाब, मध्य प्रदेश, गोवा, उत्तर प्रदेश। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो गोवा राज्य है इसके द्वारा इस कार्यक्रम को शुरू किया गया है।
अब यहाँ दोस्तों आपके सामने यहाँ का राज्य पक्षी, राज्य पशु और राज्य फूल जो है ये भी आप देख लीजिए एक बार गोवा से संबंधित। देखो यहाँ का जो राज्य पक्षी है इसका नाम है येलो बुलबुल, रूबी थ्रोटेड येलो बुलबुल जो आपके सामने ऐसा दिखाई देता है ये। दूसरा यहाँ का जो राज्य पशु है, यहाँ का जो राज्य पशु है इसका नाम क्या है? गौर। क्या है? गौर। ये भैंस जैसा होता है लेकिन रियल में भैंस नहीं होता। ये आपके सामने कौन है देखिए, ये गौर यहाँ का राज्य पशु है। और यहाँ का जो फूल है, राज्य फूल जो है, इसका नाम है जास्मीन। क्या नाम है? जैस्मीन या सॉरी जास्मीन। ये आपके सामने इधर आपको दिखाई दे रहा है। ठीक है, चलते हैं अगले। अब देखिए यहाँ गोवा राज्य में और क्या क्या फैक्ट्स बन सकते हैं। गोवा राज्य के जो पहले सीएम थे इनका नाम क्या था? प्रताप सिंह राणे। गोवा के अंदर महिला सीएम भी रह चुकी है, कौन? शशिकला काकोडकर। ध्यान रखना इस चीज का भी, गोवा की महिला मुख्यमंत्री कौन है? शशिकला काकोडकर। ये क्वेश्चन देखो काफी बार एग्जाम में पूछा गया है कि गोवा में होने वाले, गोवा में एक फेस्टिवल होता है, इसको नाम देते हैं सिग्मो फेस्टिवल। तो सिग्मो फेस्टिवल कहाँ होता है? गोवा के अंदर। यहाँ एक वाटरफॉल है दोस्तों जिसका नाम है दूध सागर जलप्रपात। तो ध्यान रखना इस चीज को भी, दूध सागर जलप्रपात कहाँ है? ये गोवा के अंदर है। और यहाँ एक बीच है समुद्र, क्योंकि गोवा पूरा समुद्र के किनारे बसा हुआ है, तो कैलंगुट जो बीच है ये कहाँ है? ये आपका गोवा के अंदर है और इसको बोलते हैं बीच ऑफ क्यून, मतलब सभी बीचों की रानी भी इसको कहा जाता है। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है, क्यून ऑफ बीच किसको कहा जाता है? कैलंगुट जो बीच है इसको कहा जाता है। चलते हैं अगले फैक्ट की ओर। अब सॉरी अगला क्वेश्चन आपके सामने है, महाराष्ट्र राज्य का, महाराष्ट्र का राज्य गीत। ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ महाराष्ट्र राज्य की बात चल रही है, इसका राज्य गीत जिसे हाल ही में अपनाने की घोषणा की गई है। तो यहाँ आपके सामने है अमार सोनार बांग्ला, क्या ये महाराष्ट्र का राज्य गीत है? जय जय महाराष्ट्र माझा, क्या ये गीत है? वंदे मातरम ये है या कोई नहीं? तो दोस्तों आपने देख लिया होगा यहाँ जो ऑप्शन बी जो है जय जय महाराष्ट्र माझा, ये महाराष्ट्र राज्य का क्या है? राज्य गीत जिसे हाल ही में अपनाने की घोषणा की गई है। किसके द्वारा? महाराष्ट्र के जो सीएम है एकनाथ शिंदे, जो 20वें क्रम के क्या बने वहां के मुख्यमंत्री हैं, उनके द्वारा इसको हाल ही में अपनाने की घोषणा की गई है। अब देखते हैं कि किसने इसको लिखा और किसने इसको गाया। तो देखिए पहली बात, महाराष्ट्र के सीएम कौन है? एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के क्या है? मुख्यमंत्री हैं। इस गीत को किसने लिखा है? इस गीत को लिखा है राजा बधे ने। किसने लिखा? राजा बधे ने। जबकि इसको गाया किसने दोस्तों? इसको गाया है बालदीर कृष्णराव सावले ने। अब देखो महाराष्ट्र राज्य की हम लोग यहाँ बात करते हैं। पहला सीएम आपको पता है कौन है? एकनाथ शिंदे है। महाराष्ट्र के सीएम कौन है? एकनाथ शिंदे हैं। अब यहाँ से संबंधित और क्या क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि महाराष्ट्र के जो वर्तमान राज्यपाल जो हैं इनका नाम क्या है? भगत सिंह कोश्यारी। क्या नाम है इनका? भगत सिंह कोश्यारी। महाराष्ट्र की राजधानी क्या है दोस्तों? आप सभी को पता है मुंबई इसकी क्या है? राजधानी है। चलते हैं ये देखो, ये आपके महाराष्ट्र, आपके सामने भारत का मैप है और इसके अंदर हम महाराष्ट्र राज्य जो है उसका थोड़ा सा ज्योग्राफिकल देख लेते हैं एक कंडीशंस कि यहाँ ये किस किस से सीमा बनाता है, तो राज्यों से किस किस राज्य से इसकी सीमा लगती है। तो देखो यहाँ आपको दिखाई दे रहा है महाराष्ट्र, क्या दिखाई दे रहा है? महाराष्ट्र यहाँ आपको दिखाई दे रहा है। अब इस महाराष्ट्र राज्य की देखो ये पूरा का पूरा क्या है, मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूँ, एक बार आपके सामने आपको दिखाई देगा ये कि ये किस किस स्टेट के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। देखो ठीक है, तो ये वापस से एक बार और अगेन मैं आपको इसको रेड कलर से दिखा देता हूँ। ये पूरा क्या है? महाराष्ट्र राज्य। अब ये महाराष्ट्र राज्य देखो मध्य प्रदेश के साथ सीमा बनाता है। इधर आप जाओगे तो इधर देखो गुजरात से भी अपनी सीमा लगाता है। इधर महाराष्ट्र जो है इधर छत्तीसगढ़ से भी इसकी सीमा लगती है। इधर तेलंगाना इससे भी इसकी क्या लगती है? सीमा लगती है। और कर्नाटक से भी क्या लगती है? इसकी सीमा लगती है। ये भी बात आपको याद रखनी है। तो ये क्या क्या बन गया? इधर गुजरात, मध्य प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक और छत्तीसगढ़, इनसे क्या बनाता है? ये सीमा साझा करता है, सीमा को बनाता है। तो दोस्तों देख लीजिए यहाँ महाराष्ट्र जो है, इधर कर्नाटक, देखो यहाँ साइड में छोटा सा राज्य और एक गोवा, इससे भी क्या बनाता है? ये अपनी सीमा बनाता है। कौन? महाराष्ट्र। तो ये इन स्टेट्स के साथ अपनी सीमा जो है इसको साझा कर, इसलिए इनके साथ क्या बनाता है? सीमा बनाता है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ आपके सामने, इधर तो गुजरात, तो गुजरात राज्य से भी क्या बनाता है ये? गुजरात से अपनी सीमा साझा करता है। ठीक है, गुजरात के बाद किससे, किसके साथ जा रहा है ये? मध्य प्रदेश के साथ। तो मध्य प्रदेश से भी अपनी क्या करता है? जो सीमा है इसको साझा करता है। मध्य प्रदेश तो गुजरात आ गया, मध्य प्रदेश इधर गए हम लोग पहले, गुजरात, गुजरात से मध्य प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, तीसरा नंबर पे कौन आ जाएगा? छत्तीसगढ़ आ जाएगा। ठीक है, छत्तीसगढ़। इसके बाद आप जाओगे आगे तो छत्तीसगढ़ के बाद तेलंगाना, ठीक है, किससे साझा करता है? तेलंगाना से भी अपनी सीमा जो है उसको साझा करता है। फिर फाइव नंबर पे आप देखोगे तो तेलंगाना के बाद कर्नाटक, कर्नाटक के साथ भी अपनी सीमा बनाता है। और लास्ट जो है ये गोवा, इसके साथ भी क्या करता है? ये अपनी सीमा को साझा करता है गोवा के साथ में। तो ये बात भी आपको याद रखनी है। ये जीके का क्वेश्चन यहाँ से बन गया आपका ज्योग्राफी का क्वेश्चन, इसको आपको याद रखना है। क्वेश्चन से पहले कुछ फैक्ट्स और हैं यहाँ महाराष्ट्र से संबंधित दोस्तों, तो देखिए, तो दोस्तों देखिए स्थापना जो होती है महाराष्ट्र की ये एक मई 1960 को होती है। यहाँ का जो राजकीय पशु है ये कौन है? ये भारतीय विशाल जो गिलहरी है ये यहाँ का राजकीय क्या है? पशु है।
यहाँ का राजकीय जो वृक्ष है ये कौन सा है? आम है। और राजकीय जो फूल है, यहाँ का जो राजकीय फूल है ये कौन सा है? जरूर है। ठीक है, तो ये बात भी आपको याद रखनी है। अब देखो यहाँ बात करते हैं नेशनल पार्क की, तो देखो सर्वाधिक एग्जाम में ये पूछा गया है, संजय गांधी नेशनल पार्क कहाँ है? महाराष्ट्र राज्य के अंदर है, लेकिन वास्तव में इसकी जो लोकेशन है ये कहाँ है? मुंबई के अंदर है। ठीक है, आगे इसका और नेशनल पार्क कौन है? चांदोली नेशनल पार्क भी महाराष्ट्र राज्य के अंदर है। ये बात आपको याद रखनी है। देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन समझौते पर हस्ताक्षर किस देश ने किए हैं? दोस्तों ऑप्शंस आपके सामने हैं, ऑस्ट्रेलिया, पाकिस्तान, अर्जेंटीना और कांगो गणराज्य। तो बताइए यहाँ राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ राइट आंसर हो जाएगा, देखो कांगो जो गणराज्य है, रिपब्लिक ऑफ कांगो जो है, इसके द्वारा हाल ही में जो अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन जो है इसके ऊपर क्या किया गया है, हस्ताक्षर किए गए हैं। कहाँ? नई दिल्ली के अंदर। और कौन आया था इसमें? ये जो रिपब्लिक ऑफ जो कांगो है, इसके जो जो हमारे देश के अंदर इनके जो राजदूत है उनके द्वारा नई दिल्ली में इसके ऊपर हस्ताक्षर किया गया है। किसके ऊपर? अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन समझौते के अंदर। तो देखिए फैक्ट्स, नई दिल्ली के अंदर ये इनके द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे इसके ऊपर, इस समझौते के ऊपर। तो इसका पहला पॉइंट आपको याद रखना है, नई दिल्ली में। और यहाँ कौन कौन आए थे कांगो गणराज्य की तरफ से? तो कांगो गणराज्य के जो राजदूत थे जिनका नाम था रेमंड सरजी वाले, इनके द्वारा हस्ताक्षर इसके ऊपर किए गए। अब दोस्तों वास्तव में ये अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन जो है, इंटरनेशनल सोलर जो अलायंस है, इसके अंदर कुल सदस्य देशों की संख्या कितनी है? तो आपको याद रखना है कितनी है, 113 इसके अंदर सदस्य देश हैं। और ये एकमात्र ऐसा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसका मुख्यालय भारत के अंदर है। हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ है? गुरुग्राम के अंदर। गुरुग्राम कहाँ? भारत के अंदर है। इसकी स्थापना 2015 में भारत और फ्रांस के द्वारा की जाती है और इसका जो प्रमुख कार्य है ये सौर विकास को क्या करना है, बढ़ावा देना है। ठीक है, तो ये बात आपको याद रखनी है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने है। देखिए क्वेश्चन आपके सेवन आपके सामने दिया गया है कि किस देश को 2025 के मैड्रिड अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले में मुख्य देश के रूप में आमंत्रित किया गया है? भारत, पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया और कोई नहीं। तो दोस्तों ध्यान रखना, हाल ही में जो मैड्रिड जो है इसके अंदर 2025 में क्या होगा, अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक मेले का आयोजन होता है। उसमें मुख्य देश मतलब थीम देश के रूप में किसे आमंत्रित किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा भारत। किसे आमंत्रित किया गया है? भारत को आमंत्रित किया गया है। अब देखो ये मैड्रिड जो है, मैड्रिड जो है ये स्पेन की क्या है, राजधानी है। तो भारत में ध्यान रखना, भारत में जो स्पेन की जो राजदूत है इनका नाम क्या है? इनका नाम है जोस मारिया रिडाउ। क्या नाम है? जोस मारिया रिडाउ। अब देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। देखिए दोस्तों, अब हम दो तीन बातें मैं आपको यहाँ लिख देता हूँ। स्पेन जो है, इस स्पेन की जो राजधानी है ये क्या है? तो ध्यान रखना, स्पेन की जो राजधानी है इसका नाम है मैड्रिड। क्या नाम है? मैड्रिड। स्पेन की राजधानी क्या है? मैड्रिड है।
दूसरी बात, इस स्पेन की, ये स्पेन किस महाद्वीप में आता है? स्पेन जो है ये यूरोप महाद्वीप के अंदर आने वाला देश है, यूरोप महाद्वीप के अंदर आता है। और यहाँ की जो मुद्रा है ये क्या है? यूरो है। यहाँ की जो मुद्रा है इसका नाम क्या है? यूरो। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने है। लाओ पीपुल्स डेमोक्रेटिक रिपब्लिक में भारत के अगले राजदूत किन्हें नियुक्त किया गया है या किया जाएगा? दोस्तों M Subba Rayudu, C B George, Suhail Ejaz Khan या प्रशांत अग्रवाल। देखो लाओ पीपुल्स डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ये एक देश का नाम है और इसके अंतर्गत जो भारत के जो अगले राजदूत है इनका नाम है प्रशांत अग्रवाल। किसे नियुक्त किया जाएगा? प्रशांत अग्रवाल को नियुक्त किया जाएगा। एम सुब्बा रायडू ये हम लोग पढ़ चुके हैं, नामीबिया के अंदर भारत के क्या होंगे? अगले राजदूत होंगे। सीबी जॉर्ज ये कहाँ होंगे? ये जापान के अंदर होंगे। और सुहेल एजाज खान जो है ये यूएई संयुक्त अरब अमीरात जो है उसके अंदर क्या होंगे? भारत के राजदूत होंगे। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन के नाइन आपके सामने है। किस राज्य के सीएम ने यह घोषणा की है कि 2025 तक उनका जो राज्य है ये नशा मुक्त हो जाएगा? तो ध्यान रखना, हाल ही में उत्तराखंड के जो सीएम है, उत्तराखंड के जो सीएम है उनके द्वारा ये घोषणा की गई है कि उनका राज्य जो है 2025 तक क्या हो जाएगा? नशा मुक्त हो जाएगा। मतलब वहाँ नशा आदि नशा जो करते हैं इनकी संख्या बिल्कुल क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी, बिल्कुल फ्री हो जाएगा नशे से, ठीक है। तो ध्यान रखना उत्तराखंड। अब उत्तराखंड जो राज्य है इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण जो बिंदु बन सकते हैं आपके एग्जाम में उनके बारे में हम लोग यहाँ एक बार देखते हैं। तो दोस्तों उत्तराखंड राज्य जो है इसके बारे में एक बार हम लोग इसका जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ से जो बन सकते हैं एक बार उनकी चर्चा कर लेते हैं। पहली बात, यहाँ के जो सीएम है ये कौन है? पुष्कर सिंह जो धामी है ये यहाँ के क्या है? मुख्यमंत्री हैं। अब जो यहाँ के जो गवर्नर है उत्तराखंड के, इनका नाम है गुरमीत सिंह। क्या नाम है? गुरमीत सिंह। दोस्तों गुरमीत सिंह है और गुरमीत सिंह यहाँ के जो गवर्नर है इनका नाम क्या है? गुरमीत सिंह यहाँ के गवर्नर है, ठीक है। अगला पॉइंट आपको याद रखना है, यहाँ की जो राजधानी है, देखो उत्तराखंड जो राज्य है इसकी दो राजधानी है, एक तो है ग्रीष्मकालीन राजधानी जिसका नाम क्या है? गैरसैंण, और एक है देहरादून। एक क्या है? देहरादून। तो ये भी आपको याद रखना है, देहरादून भी क्या है? यहाँ की राजधानी है। अगला आपसे पूछ सकता है कि यहाँ के जो नेशनल पार्क हैं ये कौन कौन से हैं, तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट जो वो इसको याद रखना है, जिम कार्बेट जो नेशनल पार्क है ये उत्तराखंड के अंदर है। यहाँ की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, उत्तराखंड की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है ये नेपाल और किससे लगती है? तिब्बत से लगती है, ये आपको याद रखना है। यहाँ की जो अंतर्राज्यीय जो सीमा है ये किससे लगती है? यूपी और एचपी से ये अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है, ये बात भी आपको याद रखनी है, ठीक है। अगला देखिए, लोकसभा सीट कितनी है? पांच, राज्यसभा सीट कितनी है? सात, और विधानसभा सीटें कितनी है? सत्तर।
आगे इसकी जो स्थापना होती है, इसका जो निर्माण किया गया था कब, 9 नवंबर 2000 को इसका निर्माण किया गया। अगला राज्य पशु जो है यहाँ का अल्पाइन मस्क डियर है, ये बात आपको याद रखनी है। और जो यहाँ का राज्य पक्षी जो है दोस्तों, ये क्या है, राज्य पक्षी है यहाँ का, और इसका नाम क्या है, हिमालयन मोनल। ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन जो आज का क्या है, लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है। भारतीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के अनुसार भारत में कब तक हाइड्रोजन ट्रेन की शुरुआत हो सकती है? आपके सामने ऑप्शंस है अप्रैल 2023, मई 2024, दिसंबर 2023 और कोई नहीं। तो दोस्तों रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के अनुसार दो दिसंबर 2023 तक क्या हो सकती है, यह है भारतीय भारत के अंदर हाइड्रोजन ट्रेन जो है इसकी शुरुआत हो सकती है। अब देखते हैं कुछ फैक्ट्स। पहली बात, दुनिया की पहली जो हाइड्रोजन ट्रेन है किसने चलाई, जर्मनी ने चलाई, जबकि एशिया की जो पहली हाइड्रोजन ट्रेन है किसने चलाई, चीन ने चलाई। ये बात आपको याद रखनी है। अब दोस्तों आज के सेशन का जो important GK series part number four जो है उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। तो आपके सामने कुछ क्वेश्चंस हैं, इनको आपको याद रखना है। पहला, जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो है, जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो है ये उत्तराखंड के अंदर है, ध्यान रखना। ये आपके जीके से संबंधित कुछ क्वेश्चंस बन सकते हैं, उत्तराखंड राज्य के अंदर है। अनुच्छेद बट जो 32 है, आर्टिकल जो 32 है, इसे क्या कहा जाता है भाई, आर्टिकल 32 संवैधानिक उपचारों का अधिकार से संबंधित है और इसे संविधान की आत्मा किसने कहा था, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो है, इन्होंने इसको संविधान की आत्मा भी कहा था, ठीक है। और इसमें होता क्या है कि जो आपका आर्टिकल 32 जो है इसके तहत सुप्रीम कोर्ट जो है पांच प्रकार की रिट जो है जारी कर सकता है, ये भी आपको याद रखना है। अगला, राजतरंगिणी जो पुस्तक है इसका संबंध, देखो क्वेश्चन ऐसे आता है कि राजतरंगिणी पुस्तक का संबंध या पुस्तक जो है इसमें किस राज्य का इतिहास वर्णित है, तो आपको आंसर करना है जम्मू कश्मीर जो है इसके अंदर इसका इतिहास क्या है वर्णित है, ये बात आपको याद रखनी है। भरतनाट्यम शास्त्रीय नृत्य का संबंध किस राज्य से है, तमिलनाडु से है। और इसमें एक नाम और याद रखना आप कि जो शास्त्रीय नृत्य जो है इसमें असम का सत्रिया है, ये भी आपको याद रखना है। तो दोस्तों आज का ये सेशन यहाँ समाप्त होता है, मिलते हैं आपके आपके सामने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you.